Hello guys, this is Professor Mayur Itankar. Welcome back to Meher's coaching classes. आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं class twelfth physics का टेस्ट पेपर सीरीज से और एक वीडियो। इससे पहले भी मैं एक वीडियो अपलोड कर चुका हूँ गाइज, जो कि चैप्टर नंबर फोर से है। आपको ऊपर में आई बटन में वो वीडियो का लिंक मिल जाएगा गाइज, ठीक है। सो आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं chapter number three, that is kinetic theory of gases and radiation का टेस्ट पेपर। ये भी चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गाइज। आपको, आपको ये चैप्टर का भी टेस्ट बिल्कुल सॉल्व करके देख लेना है, क्योंकि मैं आपको बता दूं ये चैप्टर जो है वो पाँच मार्क का है विदाउट ऑप्शन। विथ ऑप्शन अगर आएगा तो सात मार्क के लिए आएगा गाइज, तो सात मार्क बहुत बड़ी बात होती है। सो आपके अगर kinetic theory of gases and radiation की स्टडी हो चुकी है या फिर होने की है तो पहले स्टडी कर लीजिए और बाद में ये टेस्ट पेपर सॉल्व करके देख लीजिए गाइज। समझ में आ गया? वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड लोगों के साथ शेयर कर दीजिए, ठीक है। और जो लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा गाइस, क्योंकि इसी चैनल पे आपको मिलेंगे टेस्ट पेपर्स और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा गाइस, ठीक है। पिछले चैप्टर का जो, जो सोल्यूशन है मैं ऑलरेडी आपको अपलोड कर दूंगा guys, that is Telegram channel पे। हमारा टेलीग्राम चैनल है मेहर्स कोचिंग क्लासेस, इससे जुड़ जाइएगा गाइज। जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है या इंपॉर्टेंट टेस्ट है इसके सोल्यूशन या फिर और कई भी नोट्स आपको इसी चैनल पे मिल, मिल जाएंगे गाइज, ठीक है। सो शुरू करते हैं। सबसे पहले समझते हैं कि ये जो टेस्ट पेपर है वो कितने मार्क्स का होने वाला है। ये 25 मार्क्स का टेस्ट पेपर होने वाला है गाइज, और नियर अबाउट होगा वन आवर थर्टी मिनट के लिए। आपको बिल्कुल टाइम लगा के सॉल्व करना है, क्योंकि आपको टाइम लगाने की आदत होनी चाहिए गाइज, क्योंकि जब आप बोर्ड में जाओगे सो आपको टाइम मैनेजमेंट भी सीखना है, इसलिए थोड़ा सा टाइम के अंदर ही करने की कोशिश करो, वन आवर थर्टी मिनट के अंदर ट्वेंटी फाइव मार्क्स का, ठीक है। सो शुरू करते हैं सेक्शन नंबर वन से, that is section number पहला अगर आप देखते हो गाइज तो यहाँ पे आपको सेक्शन नंबर ए दिख रहा है, ठीक है। सो सेक्शन ए में एमसीक्यू है गाइज, जो कि चार मार्क के है। सो पहला एमसीक्यू देखिए क्या है। पहला एमसीक्यू है that is for athermanous surface, ठीक है, R is equal to one, option देखिए A option R equal to one, ठीक है, A equal to one, T equal to zero and T equal to one. आपको बताना है कि एथरमेनस सरफेस कैसा होता है, ठीक है, reflection is equal to one या ट्रांसमिशन या एब्जॉर्प्शन, ठीक है। एक एथरमेनस बॉडी होता है और एक डायथर्मेनस भी बॉडी होता है। आपको ये जाके पोर्शन पढ़ लेना है गाइज, और वहां से आपको इसका आंसर पता चल जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू जो है that is another MCQ, वो सिंपल सा एक न्यूमेरिकल है गाइज, जिसमें R M, R M S velocity पूछी है। देखिए the R M S velocity of molecule moving with a velocity two metre, four metre per second and six metre per second. तो इसका आर एम एस वेलोसिटी आप फाइंड करना है। तो एक छोटा सा न्यूमेरिकल है, एक छोटा सा फार्मूला लगा दो आर एम एस वेलोसिटी का, तो आपको आंसर पता चल जाएगा गाइज। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, क्वेश्चन नंबर थ्री के ऊपर अगर आप देखते हो तो इसमें the number of डिग्री ऑफ फ्रीडम पूछा है फॉर रिजिड डायटोमिक मॉलिक्यूल के लिए पूछा है। अपने पास तीन तरीके के होते हैं, मोनोएटॉमिक, डायटोमिक एंड पॉलीएटॉमिक। तो आपको डिग्री ऑफ फ्रीडम बताना है फॉर डायटोमिक, ठीक है गाइज। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर के ऊपर। क्वेश्चन नंबर फोर अगर आप देखते हो गाइस तो यहाँ पे आपको क्या पता चल रहा है, the coefficient of absorption of the body is equal to its coefficient of emission at a given temperature is called. Option देखिए, Stefan's, Stefan's law, Newton's law, Kirchhoff's law और बॉयल्स लॉ। इनमें से कौन सा लॉ बोलता है, ठीक है, coefficient of absorption is equal to coefficient of emission, ये बताना है गाइस, ठीक है। सो क्वेश्चन नंबर, अ, जो सेक्शन है, है, अ, that is question number one, उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगर मैं क्वेश्चन नंबर बी के ऊपर जाता हूँ तो ये, अ, सिंपल, अ, आंसर द फॉलोइंग, मतलब वन मार्क के क्वेश्चन है गाइज, वीसीए, ठीक है, अ, V S A that is called very short answer, ठीक है। सो उसमें से पहला देखिए guys, define equation of state, आपको इक्वेशन ऑफ स्टेट को डिफाइन करना है, क्या होता है, ठीक है। दूसरा define RMS speed, RMS speed को आपको डिफाइन करना है। और तीसरा अगर यहाँ पे देखते हो ना गाइज तो ये आपको, अ, विन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ के ऊपर एक क्वेश्चन है, सिंपल सा, अ, न्यूमेरिकल है, that is find the wavelength, आपको वेवलेंथ फाइंड करनी है at which the black body radiate the maximum energy, ठीक है। सो आपको वेवलेंथ फाइंड करनी है और टेम्परेचर दिया हुआ है that is wins, और साथ में आपको Wien's, uh, constant that is B भी दिया हुआ है two point eight nine eight into ten raise power minus three, metre per kelvin जो भी है, ठीक है। सो आपको ये क्वेश्चन भी सॉल्व करके देख लेना है गाइज। ये सिंपल सा आपको, अ, विन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ का एक सिंपल सा इक्वेशन है, उसके, अ, उसके ऊपर ही ये क्वेश्चन दिया हुआ है गाइज, ठीक है। सो ये सेक्शन ए में ही आ जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू भी आगे बढ़ते हैं, question number, uh, that is section B के ओर चलते हैं गाइज। सेक्शन बी में अगर आप देखोगे तो ये दो मार्क के क्वेश्चन है गाइज, ठीक है। और आपको खाली फोर क्वेश्चन करने हैं, आपको याद रखना है खाली चार क्वेश्चन ही आपको अटेम्प्ट करने हैं और दो मार्क के क्वेश्चन है इसलिए आपको आठ मार्क मिलेंगे गाइज, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन देखिए, क्वेश्चन नंबर वन है डिस्क्राइब विन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ। मतलब अगर आप अगर विन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ पढ़ते हो तो इसके ऊपर हो सकता है आपको एक न्यूमेरिकल भी मिल जाए और साथ में एक हो सकता है आपको थ्योरी भी मिल सकता है गाइज, ठीक है। तो विन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल कर लीजिए, ठीक है। बाद में क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, give the expression for monoatomic, diatomic and polyatomic, आपको एक्सप्रेशन देना है, ठीक है, दैट इज एनर्जी का एक्सप्रेशन देना है for monoatomic, diatomic and polyatomic के लिए गाइस, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर बहुत इजी है, ठीक है, कर लीजिए। उसके बाद, अ, नेक्स्ट है question number five, uh, that is coefficient of absorption है, कोएफिशिएंट ऑफ ट्रांसमिशन क्या होता है इसको डिफाइन करना है, ठीक है। ये तीनों इंपॉर्टेंट है, coefficient of absorption, coefficient of transmission and coefficient of emission, ठीक है। ये, ये तीनों इंपॉर्टेंट है गाइस, थोड़ा सा इसको भी पढ़ लीजिए, ठीक है। अ, बाद में चलते हैं क्वेश्चन नंबर, अ, सिक्स के ओर। ये अगेन आपका एक न्यूमेरिकल है, ठीक है। At what temperature will oxygen molecule have same RMS speed as helium molecule at STP, ठीक है। सो ये सिंपल सा एग्जांपल है, सिंपल सा दो मार्क का क्वेश्चन है, आपको मिल जाएगा ये टेक्स्ट बुक के अंदर भी, ठीक है। और जिसमें मॉलिक्यूलर मास भी देखे ऑक्सीजन का और साथ में हेलियम का भी मॉलिक्यूलर मास देखे गाइज, ठीक है। सो ये सिंपल सा दो मार्क का एग्जांपल है, आपको आराम से मिल जाएगा, ठीक है। छोटा सा फार्मूला है, उसको लगा के सॉल्व कर लीजिए, ठीक है। बाद में क्वेश्चन नंबर अगर मैं सेवन की ओर चलता हूँ तो क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, calculate the energy radiated in one minute, ठीक है। कितनी एनर्जी रेडिएटेड होगी ब्लैक बॉडी से, ठीक है, जिसका सरफेस एरिया देखे आपको 100 centimetre square when it is maintain at 227 degree centigrade. तो आपको रेडिएट एनर्जी निकालनी है इन वन मिनट के लिए, ब्लैक बॉडी का एक क्वेश्चन है, ठीक है। सो ये क्वेश्चन नंबर सेवन है गाइज, क्वेश्चन नंबर सेवन। सो आपको सेक्शन बी अगर आप देखोगे तो यहाँ तक अपने कितने क्वेश्चन हुए हैं, खाली पांच ही क्वेश्चन हुए हैं, ठीक है। और मेरे को लगता है छह क्वेश्चन है और एक क्वेश्चन है, तो इसको थोड़ा सा स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका भी। ओके, ले लिया, आगे बढ़ते हैं। सो, ये देखिए एक क्वेश्चन बच गया था सेक्शन बी का, that is derive an expression for coefficient of absorption and reflection and transmission, ठीक है। इसके बीच में क्या रिलेशन होता है आपको पता है, वो रिलेशन इसको डिराइव करना है गाइज, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट सेक्शन की ओर, that is section number C. So question number, that is section number C again देखिए गाइस कितने मार्क्स का है, वो छह मार्क का है और आपको खाली दो करने हैं, ठीक है। कितने करने हैं, दो, मतलब एक क्वेश्चन कितने मार्क का होगा, थ्री मार्क्स का, खाली दो क्वेश्चन करने हैं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए गाइस, क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है, define specific heat capacity and give the expression for Mayer relation. Mayer relation के लिए आपको डिराइव भी करना है, ठीक है, और साथ में आपको डिफाइन करना है स्पेसिफिक हीट क्या होता है, ठीक है। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मार्क कर लीजिए, ठीक है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन के ऊपर। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए क्या है, define black body and also also Faraday black body क्या होता है ना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ब्लैक बॉडी क्या चीज होती है और फेरेज ब्लैक बॉडी क्या होती है, उसका डायग्राम और उसके साथ उसका पूरा एक्सप्लेनेशन देना है गाइज, ठीक है। कंस्ट्रक्शन किस तरीके से होता है, है ना, उस वर्किंग किस तरीके से होती है ब्लैक बॉडी की, आ, साथ में उसके डायग्राम के साथ उसको एक्सप्लेन करना है। तीन मार्क का क्वेश्चन है तो तीन मार्क के हिसाब से लिखिए उसको, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन अगर देखोगे तो अगेन ये न्यूमेरिकल है और स्टीफन्स लॉ के ऊपर ये न्यूमेरिकल है गाइज। अगर मैं देखता हूँ तो क्या देख, लिखा है देखिए, energy emitted from a hole of an electric furnace at a rate of uh, 20 watt when the temperature at the furnace is 727 degree centigrade, what is the area of that hole, ठीक है। स्टीफन्स कांस्टेंट भी देखे आपको, तो ये स्टीफन्स लॉ का एग्जांपल है। सो ये न्यूमेरिकल है, तो आपको खाली दो क्वेश्चन करने हैं। ट्राई कीजिए कि एक न्यूमेरिकल कर पाओ, क्योंकि एग्जाम में न्यूमेरिकल भी आते हैं, ठीक है। इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए सेक्शन सी का।
ओके, बढ़ते हैं आगे। सेक्शन डी, सेक्शन डी के ऊपर आप पर आप जाओगे ना तो, अ, एक ही क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है, एक ही करना है क्वेश्चन, और ये 4 मार्क का होने वाला है गाइज, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 12 देखिए, ठीक है, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, that is on the basis of kinetic theory of gases derive an expression for pressure exerted by the gas on a enclose, enclose container चाहिए, यहाँ गैस नहीं, यहाँ कंटेनर चाहिए, ठीक है, एनक्लोज गैस कंटेनर चाहिए, ठीक है, ये थोड़ा सा, अ, करेक्ट कर लीजिए, ठीक है। तो बहुत, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप अगर, अ, पहले ही बुक खोल के देख लोगे, मतलब पहले एक दो पेजेस पे ही आपको इसका बड़ा सा डेरिवेशन है, जिसमें आपने देखा होगा बड़ा सा एक क्यूब बना रहता है, कुछ इस तरीके का क्यूब है ना, और उसके ऊपर वो जो डेरिवेशन है, ठीक है, काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस का, वो प्रेशर का डेरिवेशन आपको एक, अ, बनाना है गाइज, ठीक है। आप जाके देख लो, आपको ये क्वेश्चन इजीली मिल जाएगा गाइज, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 13 के ऊपर चलते हैं। Question number 13 again Kirchhoff's law है, state and prove the Kirchhoff's law of radiation. इसमें एक थ्योरी है और साथ में न्यूमेरिकल है गाइज, ठीक है। देखिए, state and prove the Kirchhoff's law of heat radiation, मतलब आपको एक डेरिवेशन करना है, साथ में क्या करना है, um, compare the rate of, uh, rate of loss of heat from a metal sphere at 827 degree centigrade with the rate of loss of heat from the same sphere 427 degree centigrade if the temperature of the surrounding is 27। तो ये आपको किरचॉफ्स लॉ के ऊपर से ही एक, अ, न्यूमेरिकल यहाँ पे दिया गया है गाइस। तो क्वेश्चन नंबर, अ, जो सेक्शन डी है, अ, सेक्शन डी का भी थोड़ा सा स्क्रीनशॉट जो है वो ले लीजिए गाइस। एक सेकंड, आपको स्क्रीनशॉट ले लीजिए तो आपको, अ, सॉल्व करने में आसानी हो जाएगी गाइस। तो इस तरीके से अगर आप देखते हो ना गाइस, तो यहाँ पे, अ, 4 सेक्शन है और चारों सेक्शन का मैंने वन बाय वन आपको एक्सप्लेनेशन दे दिया है। सो आपको करना क्या है, सिंपली पढ़ लेना है ये चैप्टर और साथ में इसका टेस्ट, अ, टेस्ट भी सॉल्व करके देख लेना है, ठीक है। अ, मैं इसका आपको, अ, जो सॉल्यूशन है वो भी, अ, प्रोवाइड करा दूंगा। आप, अ, मेरा जो टेलीग्राम चैनल है यहाँ पे जुड़ जाइए, that is Meher's coaching classes के ऊपर। सो आपको इसका जो सॉल्यूशन है वो भी मिल जाएगा गाइज, ठीक है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिए गाइज। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए thank you guys, thank you very much.